हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल bansidhar fashion point में। मैं आप सभी का दोस्त वीरू सिंह जाट। आज हम जानेंगे इसका Owner review दो महीने का। दो महीने हो गए हैं इस मशीन को और दो महीने मैंने यूज़ कर लिया है। दो महीने में मैंने इसे बड़े ही बुरी तरीके से यूज़ किया है। हर प्रकार के कपड़े चलाए हैं, मोटे से लेके पतले तक के, पतले से लेके मोटे तक के। अगर आपने नहीं देखा है तो आप चैनल पे जाके देख सकते हैं, हर प्रकार के कपड़े हमने इस मशीन पर चला लिए हैं। तो ये मशीन उस पर अच्छे से चली है, ऐसा नहीं है ख़राब वर्क किया है, ठीक ठाक चली है, बढ़िया मशीन है, आप चाहे तो ले सकते हैं। और देखिए, आप देख रहे होंगे ये और ये, ये दोनों चीज़ मैंने क्यों लगा के रखी है, इसका मैं एक वीडियो बनाऊंगा और आपको बताऊंगा कि ये दो चीज़ मैं क्यों लगा के रखता हूँ हर मशीन पे। जैसा कि आपने मेरी वीडियो देखी होगी, हर मशीन पे ये दो चीज़ लगी होती है। एक तो यहाँ पे कागज़ लगा होता है और एक यहाँ पे इस तरीके का फॉर्म लगे होता है। तो ये हमारे क्या काम में आता है, ये हम किसी भी और वीडियो में जानेंगे, क्योंकि ये थोड़ा सा शो बिगाड़ देती है। तो दोस्तों, इसमें मुझे क्या प्रॉब्लम आई हम ये जान लेते हैं। एक्चुअली में इसे मोटे कपड़े पे चलाने में कोई प्रॉब्लम नहीं आई, बढ़िया तरीके से चलती है। पतले कपड़े पर भी चलाने में कोई प्रॉब्लम नहीं आई, ऑयल वगैरह फ्लो बराबर होता है, थोड़ी बहुत आवाज़ ये करती है, इतनी भी ज़्यादा नहीं करती है मोटे कपड़े पे। और इसका अगर नंबर फुल कर दिया जाए तो ये हल्की सी आवाज़ थोड़ी सी बढ़ा देती है, बाकी कोई प्रॉब्लम नहीं आई है इसमें। बाकी ये मशीन में जैसे दूसरी मशीनों के मुकाबले में ये मशीन भी ठीक ठाक है। जो प्राइस रेट में आती है, ऑलमोस्ट हर मशीन वही प्राइस रेट में आती है जो चल रहा है अभी का तेईस चौबीस हज़ार। इसका बस दो महीने में थोड़ा सा पैसा बढ़ गया है। पहले ये बाईस हज़ार की थी, अभी तेईस चौबीस हज़ार के आसपास हो गई है, क्योंकि थोड़ा सा डॉलर का रेट बढ़ा है तो उसके हिसाब से इसका रेट बढ़ चुका है। बाकी इसमें से कोई चीज़ लूज़ नहीं हुई है, कोई चीज़ का नट नहीं निकला है। जैसे कि कई मशीनों में से नट निकल के गिर जाता है चलाने में। मैंने बड़ी ही बेरहमी से इसे यूज़ किया था। हाँ, कम से कम मैंने माना जाए तो दो महीने में मैंने इसमें 500 कपड़े ईज़िली बना लिए होंगे और हर प्रकार के कपड़े चल गए होंगे। 500 कपड़े में से बहुत सारे कपड़े आते हैं, तो हमारा काम तो टेलरिंग का है तो कपड़े आना ही है ऑब्वियसली, और कस्टमर के कपड़े रहते हैं, वेलवेट वगैरह चलते ही रहता है। और जैसा कि अभी शादियों का सीज़न था तो उस टाइम पे भी अच्छा खासा काम चला है। तो ये मशीन जो रेट में आती है, मतलब तेईस हज़ार पाँच सौ के रेट में अभी चल रही है ये, तो उसमें क्या ये वैल्यूएबल है? तो हाँ दोस्तों, ये मशीन ले सकते हैं, ये आपको निराश नहीं करेगी। इसकी नॉइज़ वगैरह काफ़ी अच्छी है, कोई चीज़ लूज़ नहीं हुई है। तो दोस्तों, अगर आप ये मशीन लेने का सोच रहे हैं तो बिल्कुल ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
और जानेंगे हम इसके 4-5 महीने और यूज़ करेंगे, उसके बाद देखेंगे कि क्या हाल है इसका, स्पीड वगैरह। इसकी मीटर की सेटिंग डालना है मुझे, तो इसके मीटर की सेटिंग के बारे में भी वीडियो बनाना है मुझे, उस पर काम चालू है, तो जल्दी ही आ जाएगा। अगर आप देखना चाहते हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाया करिए। कमेंट्स के माध्यम से बताइए कि आपको हमारी दी गई इन्फॉर्मेशन पसंद आती है कि नहीं आती है। अगर कोई प्रॉब्लम होता है तो आप वो भी शेयर कर सकते हैं, आपको जल्द से जल्द मैं कमेंट्स का रिप्लाई देने की कोशिश करूँगा। तो दोस्तों आपको ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। मिलते हैं ऐसे ही किसी नए वीडियो के साथ, जब तक के लिए बाय बाय।